नमस्कार दोस्तों, आज हम लाए हैं आपके लिए एक मजेदार video जिसका विषय है sonography या ultrasound प्रेगनेंसी में क्यों किया जाता है। इस विषय पर आज हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि जब हम नया video बनाएं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर ज्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का ये video.
Ultrasound scan क्या होता है? ultrasound scan में ध्वनि तरंगों को गर्भाशय तक भेजा जाता है। आप इन उच्च आवृत्ति फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनि तरंगों को सुन नहीं सकती, मगर ये शिशु को छूकर प्रतिध्वनि के तौर पर वापस आती हैं। कंप्यूटर इन तरंगों को video तस्वीरों के रूप में परिवर्तित कर देता है, जिनसे शिशु के आकार, स्थिति और हलचल का पता चलता है। तस्वीर में हड्डी जैसे ठोस ऊतक ध्वनि तरंगों को सबसे ज्यादा परिवर्तित करते हैं, इसलिए इनसे सबसे ज्यादा प्रतिध्वनि उत्पन्न होती है। ये तटी ग्रे दिखाई देते हैं। तरल पदार्थ जैसे कि शिशु के चारों तरफ मौजूद एमनियोटिक द्रव काला प्रतीत होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि तरल ध्वनि तरंगों के प्रति कोई प्रतिध्वनि नहीं करता। स्कैन करने वाले ultrasound डॉक्टर इन विभिन्न रंगत वाली छवियों को देखकर ही तस्वीर की व्याख्या करेंगे। आपका पहला स्कैन काफी अविस्मरणीय अनुभव हो सकता है, क्योंकि इसमें आपको पहली बार अपने शिशु की झलक देखने को मिलती है। 3D और 4D रंगीन ultrasound भी काफी लोकप्रिय हो रहे हैं, क्योंकि इनसे शिशु की काफी जीवंत तस्वीरें प्राप्त होती हैं। रिपोर्ट के अलावा ultrasound डॉक्टर शिशु की तस्वीरें भी आपको दे सकते हैं, ताकि आप इन्हें यादगार के तौर पर रख सकें। यदि आप भी ये तस्वीरें चाहती हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। हालांकि शिशु की पहली तस्वीर को अपने पास रखना और दूसरों से साझा करना बहुत अच्छा है, मगर इस ultrasound का उद्देश्य कि शिशु की पहली तस्वीरें प्रदान करना नहीं है। स्कैन का मुख्य मकसद ये जानना होता है कि आपके गर्भ में कितने शिशु पल रहे हैं और क्या वह सामान्य तौर पर विकसित हो रहे हैं या नहीं। पहली तिमाही के स्कैन में शिशु के दिल की धड़कन की जांच की जाएगी और शिशु के सिर, पेट की दीवार और अंगों की मूल रचना को देखा जाएगा। ध्यान रखें कि भारत में गर्भावस्था के दौरान ultrasound के जरिए शिशु के लिंग के बारे में बताना गैरकानूनी और दंड लगेगा कि आपके गर्भ में बेटा है या बेटी। शिशु का लिंग चाहे कुछ भी हो, उसकी पहली तस्वीर देखकर ही आप उससे काफी जुड़ाव महसूस करेंगी।
क्या गर्भावस्था में ultrasound करवाना सुरक्षित है? गर्भावस्था में ultrasound scan का इस्तेमाल कई दशकों से किया जा रहा है और इन्हें सही ढंग से किए जाने पर अभी तक इनके कोई दुष्प्रभाव सामने नहीं आए हैं। ultrasound में रेडिएशन का प्रयोग नहीं होता, जैसा कि एक्सरे में होता है। जन्म से पहले शिशु के लिंग का पता लगाना भारत में गैरकानूनी व दंडनीय अपराध है। ultrasound डॉक्टर एक निर्धारित फॉर्म पर आपकी लिखित सहमति लेकर आपसे हस्ताक्षर करवाएंगी। इसमें आप ये सहमति देती हैं कि ultrasound scan आप शिशु का लिंग जानने के लिए नहीं करवा रही हैं। ultrasound कैसे किए जाते हैं? आपके स्कैन या तो डायग्नोस्टिक सेंटर में होंगे या फिर मेटरनिटी हॉस्पिटल के ultrasound विभाग में किए जाएंगे। ultrasound scan आमतौर पर कमरे में किए जाते हैं और कमरे में रोशनी बहुत कम रखी जाती है ताकि डॉक्टर को स्क्रीन पर तस्वीरें बेहतर ढंग से दिख सकें। अगर मेरे स्कैन में कोई समस्या आए तो क्या होगा? अगर आपके स्कैन से शिशु में कुछ समस्या होने का पता चलता है तो आपका चिंतित होना स्वाभाविक है। कई बार स्पाइना बिफिडा जैसी समस्याओं का पक्का पता स्कैन के जरिए चल सकता है। कुछ मामलों में स्कैन छोटे बदलाव वेरिएंट दिखा सकता है जो कि आमतौर पर कोई चिंता का कारण नहीं होते। हालांकि कभी कभार ये किसी गंभीर स्थिति जैसे कि डाउन सिंड्रोम आदि का संकेत हो सकते हैं। यदि आपके स्कैन की रिपोर्ट में कुछ भी असामान्य लगे तो डॉक्टर आपको non invasive prenatal testing NIPT या सीवीएस और एमनियोसेंटेसिस जैसे डायग्नोस्टिक टेस्ट करवाने के लिए कह सकती हैं। पहले से इन सब की जानकारी होने से आपको सभी विकल्पों के बारे में विचार करने का अवसर मिल जाता है। कोई भी निर्णय लेने से पहले अपनी डॉक्टर से पूरी जानकारी लें, वे आपको भरपूर सहयोग व मार्गदर्शन दे सकेंगी। ultrasound करने के लिए कितना खर्चा आएगा? सामान्य तौर पर इसे करने के लिए 700 से लेकर 2000 रुपए तक लग सकते हैं, लेकिन सरकारी अस्पताल में ये मुफ्त होता है।